आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Good morning students. तो हमारा आज का क्वेश्चन क्या है, हमें कॉलम ए की चीज़ों को कॉलम बी के साथ मैच आउट करना है, ठीक है। करना स्टार्ट करते हैं। देखो सबसे पहला ऑप्शन है मैग्निफिकेशन। तो मैग्निफिकेशन क्या होता है ये समझते हैं। मैग्निफिकेशन का मतलब यार कितनी ज़्यादा चीज़ बड़ी हो रही है। जस्ट इमेजिन करो, अगर मेरे पास ऑब्जेक्ट तो था, उसकी हाइट जो है वो है वन सेंटीमीटर्स, पर मैंने इसकी इमेज बनाई और उस इमेज की हाइट अब मेरे पास आ गई टू सेंटीमीटर्स। तो तुम क्या बोलोगे यार, ये जो है तो टू टाइम्स मैग्नीफाई हो गया, बोलोगे ना डबल हो गया। तो तुमने मैग्निफिकेशन बताई, पर कैलकुलेट कैसे किया तुमने मैग्निफिकेशन? मैग्निफिकेशन तुमने कैलकुलेट किया हाइट ऑफ इमेज को हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट से डिवाइड करके। ऐसे तो तुमने बताया कि कितना टाइम्स इंक्रीज हुआ है, ठीक है। तो मैग्निफिकेशन की वैल्यू आ गई थी टू। ये एक एग्जाम्पल है। इस एग्जाम्पल ने क्लियर कर दिया कि मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला है H I upon H O, ठीक है। इसमें एच वन एच टू दे रखा है, पर हम लोगों को पता है जनरली एच आई जो है इसको एच टू से रिप्रेजेंट किया किया जाता है और एच ओ को एच वन से, ठीक है। तो इस कन्वेंशन को दिमाग में रखते हुए हम मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला देखते हैं। तो बी या ई ये सिमिलर से दिख रहे हैं, इनमें से कौन सा आंसर करेक्ट दिख रहा है? ये वाला, ये H one by H two है, ये H two by H one है। चलो इतना देख लिया, अब आगे देखते हैं पावर ऑफ अ लेंस। ये क्या होता है यार? देखो लेंस अगर मेरे पास थिन है, देखो छोटा सा लेंस है, तो इसकी ताकत कितनी है यार? इसकी ताकत जितनी ज़्यादा होगी उतना ज़्यादा इसको बेंड करेगा लाइट को। मान लो इसने बहुत ज़्यादा बेंड कर दिया, लाइट यहीं पर मीट कर दी, ठीक है। इसके केस में पावर जो है ज़्यादा है। अब मैं दूसरी लेंस बना रहा हूँ, इसमें पावर कम है, तो क्या करेगा, बहुत कम बेंड करेगा, मतलब कम बेंड करी इसने लाइट को, आराम से लाइट जाके मीट कर रही है पीछे, तो इस केस में इसकी ताकत कम थी। पर क्या है, फोकल लेंथ ये होती है ना, फोकल लेंथ, तो पावर ज़्यादा, मतलब पावर ज़्यादा थी लेकिन फोकल लेंथ कम थी। यहाँ पे पावर कम है लेकिन फोकल लेंथ ज़्यादा है। देखो ये जो डिस्टेंस है फोकस का यहाँ तक का, ये काफ़ी ज़्यादा है। तो इसका मतलब पावर और फोकल लेंथ जो है वो आपस में इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। प्रोपोर्शनलिटी हटाते हैं तो एक्चुअली वन ही लगता है, यहाँ प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट वन है, तो पावर का formula one by focal length आ जाता है। ऑप्शंस में देखते हैं पावर ऑफ अ लेंस, तो A part one by focal length, ये करेक्ट हो गया। फिर आता है फोकल लेंथ, तो फोकल लेंथ को तो एफ से डिनोट किया जाता है, ये तो basic सा कन्वेंशन है, ठीक है, तो ये थ्री हो गया। Distance of an object from lens, तो ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कहलाता है, है ना। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या होता है, ऑब्जेक्ट का लेंस से कितना डिस्टेंस है, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस you से ही डिनोट किया जाता है, तो ये फोर्थ हो गया। और ये जो लास्ट वाला है ये कहीं यूज नहीं हुआ। तो I hope अभी क्वेश्चन सबको समझ में आ गया होगा।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।